नेक्स्ट अगर बात करें तो इसमें क्या होगा कि जैसे अगर देखें Osmotic pressure है, ठीक है, तो Osmotic pressure है, आपने लिया है 10 ग्राम ऑफ glucose, ठीक है, 10 ग्राम urea और 10 ग्राम sucrose, ठीक है। तो अब क्या है, अब इन्होंने Osmotic pressure के बीच में, ठीक है, तो Osmotic pressure आप जानते हैं क्या होता है, pi is equals to I C R T होता है, ठीक बात है। तो pi is equals to I C R T होता है, तो बाकी चीजें तो आपको दिख रहा है कि सेम है। जैसे अब आपने 10 ग्राम glucose लिया, ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम देखें, अच्छा glucose के लिए जो आई की वैल्यू होगी, ये तो क्या है, ये तो ये दोनों आपको दिख रहे हैं, या ये सभी के सभी क्या है, ये आपके नॉन इलेक्ट्रोलाइट हैं, तो आई की वैल्यू तो सभी केस में वन हो जाएगी। टेम्परेचर हम सेम लेंगे, गैस कांस्टेंट, तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ वजन भी इन्होंने सेम लिया है, मास भी सेम लिया है, तो जो सी होता है वो मोल्स अपॉन वॉल्यूम होता है, और मोल्स में आप जानते हैं inversely proportional to molar mass है, यानी कि हम यहाँ पर बोल देंगे for this question pi is inversely proportional to molar mass, यानी कि जिसका मोलर मास आ, कम उसका प्रेशर ज्यादा, ठीक है। तो आप जानते हैं glucose का जो मोलर मास होता है वो 180 होता है, urea का 60 होता है, और आपके sucrose का 342 होता है, ठीक है। तो यानी कि इसके जस्ट उल्टा, अगर हम Osmotic pressure की बात करें, अगर हम पाई की बात करें, तो सबसे ज्यादा किसका आएगा, 60 वाले का, यानी urea का, फिर उसके बाद 180, 180 किसका है आपका glucose का, और फिर आपका आएगा sucrose वाले का, ठीक है, क्योंकि इसका जो मोलर मास है वो सबसे ज्यादा है, इसलिए इसका प्रेशर सबसे कम होगा, ठीक बात।